हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने चैनल सपोर्टिंग आप Pharmacy में। दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं हाई ब्लड प्रेशर के बारे में। यहां पर आप लोगों को बताऊंगा ब्लड प्रेशर होता क्या है, क्योंकि आप लोग बचपन से ही सुनते हुए आ रहे हैं कि इनका ब्लड प्रेशर हाई हो गया है, इनका ब्लड प्रेशर लो हो गया है। लेकिन क्या आपने सोचा है कि ये ब्लड प्रेशर क्या होता है, ये ब्लड प्रेशर हाई कैसे होता है, ये ब्लड प्रेशर लो कैसे होता है, ये हाई लो होने का कारण क्या होता है? अगर आपको ये बात पता चल गया तो आपको जान लीजिए सारी जानकारी हो गया। तो आज की इस वीडियो में हाई ब्लड प्रेशर के बारे में पूरा डिटेल बताऊंगा, इसका इलाज क्या होता है, इसको ठीक करने के लिए कौन-कौन सी दवाइयां दिया जाता है, सारी की सारी बात आप लोगों को एक ही वीडियो में बताने वाला हूं। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, कोशिश करना कि एक बार इस वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर के। लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना यह है कि सपोर्टिंग आप Pharmacy के इस चैनल पर यह वीडियो बनाया जाता है केवल और केवल मेडिकल छात्रों के नॉलेज के लिए। कोई भी दवा अपने से ना इस्तेमाल करें बिना डॉक्टर के सलाह के। दोस्तों शुरुआत करते हैं सबसे पहले कि ये ब्लड प्रेशर क्या होता है, व्हाट इज ब्लड प्रेशर। दोस्तों जब हमारा हार्ट पंप करता है तो जो हमारा ब्लड होता है ये फ्लो करता है आर्टरीज के वाल में, और जो हमारा ब्लड फ्लो करता है आर्टरीज के वाल में, तो इसमें आर्टरीज के वाल में जा करके जो ये प्रेशर लगाता है, इसी प्रेशर को बोलते हैं ब्लड प्रेशर। जैसे कि मान लीजिए ये एक पाइप है, इसमें यहाँ पर पानी आ रहा है, अंदर पानी जा रहा है। अब ये जो पानी आ रहा है, यहाँ से मान लीजिए हम थोड़ा सा पाइप को दबा देते हैं तो कितना ज़्यादा ये इस पर प्रेशर लगाने लगता है। अगर मान लीजिए ये मोटा पाइप है और पानी बहुत कम जा रहा है तो क्या पाइप में ज़्यादा प्रेशर लगेगा? नहीं लगेगा। तो जब ज़्यादा इसमें प्रेशर लगने लगेगा तो इसको बोलते हैं कि ब्लड का प्रेशर जो होता है वो हाई हो गया है, और इसी को बोलते हैं High BP. लेकिन अगर मान लीजिए आर्टरीज के वाल में ये प्रेशर बहुत कम लगाएगा, बहुत कम लगाएगा, तो इसका मतलब क्या होता है, जो ब्लड का प्रेशर है वो लो हो गया है। इसी को बोलते हैं ब्लड प्रेशर हाई होना, ब्लड प्रेशर लो होना। जैसे कि यहाँ पर देखिए, थोड़ा सा समझिए, यह है आर्टरीज का वाल, हमारा ब्लड यहाँ पर फ्लो कर रहा है। अब इसमें जितना ज़्यादा अगर मान लीजिए बहुत ज़्यादा ये प्रेशर लगाने लग गया आर्टरीज के वाल में, तो इसका मतलब क्या होता है, ब्लड का प्रेशर हाई हो गया है। अगर प्रेशर कम लगाने लगेगा तो मतलब ब्लड का प्रेशर लो हो गया है। अगर नॉर्मल है, आराम से जा रहा है जैसे नॉर्मली जाता है, तब तो जान लीजिए ब्लड का प्रेशर नॉर्मल है। लेकिन अगर ज़्यादा प्रेशर लगाने लगेगा तो हाई है, कम लगाएगा तो मतलब लो है। यही होता है पूरी की पूरी कहानी ब्लड प्रेशर का। और इसी में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये ब्लड प्रेशर हाई और लो कैसे होता है। देखिए जब नॉर्मली फ्लो करेगा तब तो जान लीजिए नॉर्मल है, लेकिन धीरे धीरे जैसे ये पतला होने लगेगा तो प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ने लगेगा, बढ़ने लगेगा ना। जैसे मान लीजिए नॉर्मल यहाँ पर ये पाइप है और इसको हम आगे दबाते हुए जा रहे हैं, दबाते हुए जा रहे हैं, तो कितना ज़्यादा यहाँ पर पानी का प्रेशर लगने लगता है, और इसी वजह से पानी बहुत तेज़ी से आगे की तरफ फेंकने लगता है, क्योंकि आगे हम पाइप को दबाए रहते हैं, इसीलिए एकदम पीछे टाइट जो होता है पाइप एकदम टाइट हो जाता है। तो इसी तरीके से यहाँ पर दिखाया गया है कि नॉर्मली जब हमारा ब्लड फ्लो करेगा तब तो आराम से जाएगा, लेकिन जैसे जैसे ये कंट्रैक्ट होता हुआ चला जाएगा तो मतलब ब्लड प्रेशर हाई होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए इतना पतला हो गया है, मतलब ब्लड प्रेशर ज़्यादा बढ़ गया है, जिसको बोलते हैं हाइपरटेंशन।
I hope आप सभी लोगों को एकदम अच्छे से इतना बात समझ में आ गया होगा। ध्यान से देखेंगे तो आज के बाद कभी भी आपके पास ये डाउट नहीं रह जाएगा कि ये क्या होता है ब्लड प्रेशर। समझ गए बात आप लोग। देखिए सिस्टोलिक जो होता है और डायस्टोलिक, इसमें दो नंबर होते हैं। कंट्रैक्ट जब हमारा हार्ट होता है तो इसको बोलते हैं सिस्टोलिक, सिस्टोलिक इसको बोलते हैं, और जब हमारा हार्ट रिलैक्स होता है तो इसको डायस्टोलिक बोला जाता है। चलिए ये बातें तो हो गया, लेकिन हम जानते हैं कि ब्लड प्रेशर का नॉर्मल रेंज क्या होता है और ज़्यादा रेंज होने पर, हाई ब्लड प्रेशर होने पर कितना हो सकता है। ठीक, तो ब्लड प्रेशर का नॉर्मल रेंज 120-80 होता है। अगर ब्लड प्रेशर बढ़ना शुरू हो गया, जिसको हाइपरटेंशन बोलते हैं, तो ये 140 से 90 हो सकता है। समझ गए बात आप लोग। अगर बहुत ज़्यादा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है तो ये इससे ज़्यादा बढ़ने लगेगा, लेकिन अगर ब्लड प्रेशर कम होने लगेगा, लो बीपी होने लगेगा, तो इससे रेंज कम हो जाएगा, जिसको हाइपोटेंशन बोलते हैं। इसमें देखिए 120-80 जो नॉर्मल होता है उससे ये कम हो गया है, 90-160 आया हुआ है अगर रिजल्ट में, तो मतलब इनका ब्लड प्रेशर लो हो गया है। और लो ब्लड प्रेशर को हाइपोटेंशन बोला जाता है। हाइपो का मतलब होता है कम होना और टेंशन का मतलब ब्लड प्रेशर, हाइपर का मतलब होता है ज़्यादा और टेंशन का मतलब ब्लड प्रेशर। तो ज़्यादा ब्लड प्रेशर को हाइपरटेंशन, कम ब्लड प्रेशर को हाइपोटेंशन बोला जाता है। ये आप लोगों को पता रहना चाहिए। अब यहाँ पर बात यह आता है कि जो होता है नॉर्मल रेंज, ये आप लोगों को 120-80 पता है। ये 120 जो होता है इसको सिस्टोलिक बोला जाता है। जो ज़्यादा रेंज में आता है उसको सिस्टोलिक बोला जाता है और जो कम में आता है उसको डायस्टोलिक बोला जाता है। तो ये तो नॉर्मल होता है, लेकिन अगर ये ज़्यादा बढ़ने लगेगा रेंज तो इसको हम लोग हाइपरटेंशन बोलते हैं। लेकिन दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि ब्लड प्रेशर हाई क्यों होता है, ब्लड प्रेशर हाई होने का कारण क्या होता है? चलिए इसको भी समझ लेते हैं। जिन लोगों का वेट बहुत ज़्यादा हो जाता है उस तरह के लोगों में देखा जाता है कि उनका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। जो लोग ज़्यादा नमक का सेवन करते हैं, जो लोग अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, जो लोग ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, जो लोग सही से प्रॉपर रूप से पूरी नींद नहीं लेते हैं और जो लोग बहुत ज़्यादा टेंशन में रहते हैं, इस तरह के लोगों में देखा जाता है कि उनका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। तो वेट को अपने मेंटेन रखना चाहिए, ज़्यादा वजन नहीं होना चाहिए, ज़्यादा नमक नहीं खाना चाहिए, अल्कोहल बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए, स्मोकिंग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, पूरी नींद अच्छे से लेना चाहिए। उसके बाद ज़्यादा दिमाग में टेंशन नहीं रखना चाहिए, नहीं तो ये सारे कारण होते हैं ब्लड प्रेशर के बढ़ने का। तो ब्लड प्रेशर को अगर नॉर्मल रखना है तो ये सारी चीज़ों से बचाव करना चाहिए। ये बात आप लोगों को समझ में आया कि नहीं एकदम अच्छे से? दोस्तों अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है तो उनमें क्या-क्या लक्षण देखे जाते हैं? ब्लड प्रेशर हाई होने पर सर में दर्द देखा जाता है, जी मचलाने लगना, घबराहट होना जिसको नर्वसनेस बोला जाता है, चक्कर आना देखा जाता है, उसके बाद सांस लेने में दिक्कत होना, ब्रीदिंग प्रॉब्लम जिसको बोलते हैं, ये सारे के सारे प्रॉब्लम देखे जाते हैं अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। सर में दर्द होना, जी मचलाना, घबराहट होना, चक्कर आना, सांस लेने में दिक्कत होना, ये सारे प्रॉब्लम तब देखे जाते हैं जब किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। और इसी को लक्षण अगर मान लीजिए किसी के अंदर ये लक्षण देख रहे हैं तो तुरंत उनको ब्लड प्रेशर का जांच करवा लेना चाहिए, चेक करवा लेना चाहिए कि ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है कि नॉर्मल है।
तुरंत उनको जांच करा लेना चाहिए। और अगर ब्लड प्रेशर को जांच करने के बाद पता चल जाए। दोस्तों इसी तरह से मैं आप सभी लोगों के लिए एक बुक बनाया हूं, जिस बुक का नाम है A to Z medicine book. ये जो दोस्तों बुक है ये टोटल 600 पेज का है, जिसमें आप लोगों को टोटल 46 चैप्टर मिल जाएंगे और साथ ही साथ आप लोगों को फ्री में पूरे बुक का 46 वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा हर एक चैप्टर का, जिसकी आप लोगों को मिल जाएगा मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये। ये बुक आप लोगों को पीडीएफ के फॉर्मेट में व्हाट्सअप पर मिलेगा, जो कि आप कैसे लेंगे, इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएंगे, वहां पर एक लिंक मिल जाएगा। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप व्हाट्सअप पर पहुंचेंगे। उसी नंबर पर आपको पेमेंट करना है, वहीं पर आपको बुक और पूरे बुक का वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा। जो लोग लेना चाहते हैं ले सकते हैं, जो लोग प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं जरूर इस बुक को परचेज करें, जिसमें हजारों प्रकार की दवाइयों का नॉलेज आपको मिल जाएगा। कि ब्लड प्रेशर हाई है इनका, तब उसको ठीक करने के लिए कौन सी दवाइयाँ दिया जाता है। चलिए अब हम मेडिसिन के बारे में बात करने जा रहे हैं। दोस्तों मेडिसिन की बात करें तो सबसे पहला जो मेडिसिन है वो एम्लोडिपिन टैबलेट। थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूं, यहां पर देखिए कुछ हार्ट की तरह बना हुआ है, दिख रहा है ना, और इसी से आपको अनुमान लग जाएगा कि ये दवाइयां ब्लड प्रेशर की दवा है। एम्लोडिपिन बेसिलेट टैबलेट, जो कि इंडियन फार्माकोपिया की ये मेडिसिन है, ये एम्लोवास के नाम से फेमस होता है। दोस्तों ये एक ऐसा मेडिसिन होता है जिसका काम होता है कि ये कैल्शियम चैनल को भी ब्लॉक करने का काम करता है। हाइपरटेंशन मतलब ब्लड प्रेशर अगर किसी का हाई है तो उसको हाइपरटेंशन बोलते हैं, तो हाइपरटेंशन को भी ये ठीक करने का काम करता है। अगर किसी को चेस्ट पेन हो रहा है, सीने में दर्द हो रहा है, तो उस दर्द को भी ये ठीक करने का काम करता है amlodipine besylate tablet. I hope ये बात आपको समझ में आया होगा। तो चलिए बात करते हैं अगले मेडिसिन के बारे में। अगला जो मेडिसिन है दोस्तों वो है एटेनोलोल टैबलेट। इसको भी थोड़ा सा जूम करके डिटेल समझते हैं। ये दोस्तों एटेनोलोल टैबलेट है जो कि हर्पियस 50 के नाम से फेमस होता है, जो कि ये 50 एम जी का मेडिसिन होता है, जो कि ये सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाया गया है medicine. Atenolol tablet Indian pharmacopoeia का मेडिसिन है, 50 एम जी का ये टैबलेट है। इसका क्या काम होता है, ये एक ऐसा मेडिसिन होता है जो कि अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई है, जिसको हाइपरटेंशन बोलते हैं, तो उसको भी ठीक करने का ये काम करता है। अगर किसी के सीने में दर्द हो रहा है, चेस्ट पेन हो रहा है, तो उसको भी ये ठीक करता है। हार्ट अटैक के केसेस में भी इस मेडिसिन को दिया जाता है। समझ गए बात आप लोग एकदम अच्छे से। एक बात और बता देता हूं आप लोगों को, इतने बहुत सारी दवाइयों के बारे में आप लोगों को यहां पर बताऊंगा कि अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है तो कौन-कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारी दवा का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, इनमें से कोई एक दवा का इस्तेमाल किया जाता है, ये आपको पता रहना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं और भी दवाइयों के बारे में। ये तो आपको समझ में आ गया होगा एटेनोलोल टैबलेट के बारे में। तो अगला जो मेडिसिन है दोस्तों वो है एम्लोडिपिन प्लस एटेनोलोल टैबलेट। ये देखिए दो कॉम्बिनेशन से मिलकर के बना हुआ है। कॉम्बिनेशन का मतलब होता है एक प्रोडक्ट दो प्रोडक्ट, मतलब दो चीज़ मिलकर के जो दवा बनता है, दो तीन चीज़ मिलकर के जो दवा बनता है, एक दवा बनता है, उसको हम लोग कॉम्बिनेशन वाले मेडिसिन बोलते हैं। जैसे कि इसको देखिए, ये है एम्लोडिपिन एंड एटेनोलोल टैबलेट। इसमें एम्लोडिपिन भी है और एटेनोलोल भी है, ये दोनों चीज़ मिलकर के बना हुआ है एम्लोकाइंड एटी।
देखिए एम्लोकाइंड एटी अगर कहीं पर लिखा मिल जाए तो एम्लो का मतलब होता है एम्लोडिपिन, एटी का मतलब होता है एटेनोलोल, समझ गए। तो ये होता है एम्लोडिपिन एंड एटेनोलोल टैबलेट, जो कि मैनकाइंड कंपनी के द्वारा ये बनाया गया है। ये एक ऐसा मेडिसिन होता है जिसका काम होता है स्ट्रोक के केसेस में देना, हार्ट अटैक के केसेस में देना, ब्लड प्रेशर किसी का हाई हो गया है तो उसको नॉर्मल करना, इन सारी चीज़ों के केसेस में दिया जाता है एम्लोकाइंड एटी टैबलेट। इनका डोज क्या होता है, according to the patient condition OD से बीडी इसको दिया जा सकता है दिन भर में, वो भी खाना खाने के बाद इसको दिया जाता है। समझ गए बात आप लोग एकदम अच्छे से। ये बातें हो गई एम्लोकाइंड एटी टैबलेट के बारे में। इसी तरह से अगला जो मेडिसिन है वो है, इसको दिन भर में केवल और केवल एक बार दे सकते हैं, ज़्यादा प्रॉब्लम होता है तब बीडी दिया जाता है, नहीं तो एक बार ही इसको दिया जाता है। समझ गए बात आप लोग एकदम अच्छे से। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों अगले मेडिसिन के बारे में। अगला जो मेडिसिन है वह लोसार्टन टैबलेट। अब देखिए इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं डिटेल में। ये देखिए लोसाकाइंड के नाम से फेमस होता है। लोसार्टन पोटेशियम टैबलेट जो होता है ये लोसाकाइंड के नाम से फेमस होता है, जिसका कंपोजिशन होता है लोसार्टन पोटेशियम टैबलेट, जो कि इंडियन फार्माकोपिया का मेडिसिन होता है। मैनकाइंड कंपनी के द्वारा ये मेडिसिन बनाया गया है। अगर हम बात करें इसका क्या काम होता है, तो ये दोस्तों एक प्रकार का एंजियोटेंसिन ब्लॉकर मेडिसिन होता है, जो कि ब्लड प्रेशर हाई को मेंटेन करने का काम करते हैं, जिसको हाइपरटेंशन बोला जाता है। तो हाइपरटेंशन के केसेस में, हार्ट अटैक के केसेस में, हार्ट फेल के केसेस में इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है, जिसका नाम होता है लोसाकाइंड टैबलेट, जो कि ये पचास एम जी का मेडिसिन होता है। इसमें मैंने आप लोगों को एक फार्मूला भी बताया था दोस्तों कि जिन दवाइयों के नाम के लास्ट में अगर सार्टन आ जाता है तो वो दवाइयाँ ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ होता है। मतलब अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है तो उस केसेस में सार्टन वाले मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि लो सार्टन हो गया, टेलमी सार्टन हो गया, वो भी एग्जाम्पल अभी नीचे दिखाऊंगा। लेकिन ये जो होता है आप लोग याद रखना कि अगर सार्टन आ जाए तो मतलब ब्लड प्रेशर हाई होने पर ये दवाइयाँ दिया जाता है। समझ गए। तो ये बातें हो गई लोसाकाइंड के बारे में, जिसका कंपोजिशन होता है लोसार्टन। तो सार्टन आ गया मतलब ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने वाली ये दवा होता है। अगले मेडिसिन की बात करें तो देखिए यहाँ पर ये भी आ गया है, इसका नाम है टेलमी सार्टन। तो यहाँ पर भी सार्टन आया हुआ है। इसके पहले लो सार्टन के बारे में बताएं तो इस तरह से आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये दवाइयाँ ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने वाली दवा होती हैं, जो कि ये टेल्मा फोर्टी के नाम से फेमस होता है, जो कि ये चालीस एम जी का मेडिसिन होता है और इंडियन फार्माकोपिया का ये मेडिसिन होता है, जिसका काम होता है ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करना। अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो गया है तो इसको ये कम करने का काम करते हैं। हार्ट अटैक के केसेस में दिया जाता है, हार्ट फेलियर के केसेस में दिया जाता है, स्ट्रोक के केसेस में भी ये दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये बातें हो गई टेलमिसार्टन टैबलेट के बारे में, जो कि ये टेल्मा के नाम से फेमस होता है, जो कि ये चालीस एम जी का टैबलेट होता है। इसी तरह से बात करें अगले मेडिसिन के बारे में, तो अगला जो मेडिसिन है दोस्तों यह है एनलप्रिल। इसको भी थोड़ा सा डिटेल समझ लेते हैं। ये होता है एनवास के नाम से फेमस होता है। अब देखिए ये एनवास के नाम से फेमस होता है, जिसका कंपोजिशन होता है एनलप्रिल मेल्टेट टैबलेट, जो कि एक प्रकार का इंडियन फार्माकोपिया का मेडिसिन होता है। ये कैडिला कंपनी के द्वारा बनाया गया है। दस एम जी का ये मेडिसिन होता है, जिसका काम होता है अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो गया है, जिसको हाइपरटेंशन बोलते हैं, उस केसेस में भी इसको दिया जाता है। हार्ट फेलियर के केसेस में भी दिया जाता है, स्ट्रोक के भी केसेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है।
यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को एक बात का तो अनुमान लग ही गया होगा कि मैं आप लोगों को हाई ब्लड प्रेशर के कितने सारी दवा के बारे में बता रहा हूँ। ये सारे जो दवाइयाँ हैं, ये अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई है तो उसको नॉर्मल करने के केसेस में इन सारी दवाइयों का इस्तेमाल किया जाता है। सारे दवा का इस्तेमाल एक साथ नहीं किया जाता है, इनमें से कोई एक दवा का इस्तेमाल किया जाता है। ये बात आप लोगों को समझना चाहिए क्योंकि बहुत ही कॉमन बात है। बात करें अगले मेडिसिन के बारे में, उसको जानने से पहले ये बातें आप लोग जान लीजिए कि ये जो एनालाप्रिल मेडिसिन है इसको can be taken empty stomach. इसका मतलब क्या होता है? एम्प्टी का मतलब होता है खाली होना, स्टमक का मतलब होता है पेट। तो ये जो मेडिसिन होता है एनालाप्रिल, जो कि एनवास टेन के नाम से फेमस होता है, इसको खाली पेट भी लिया जा सकता है। लेकिन जो ऊपर दवाइयाँ बताए हैं सब, वो सारी दवाइयों को आफ्टर मील लिया जाता है, खाना खाने के बाद ले सकते हैं, लेकिन इसको ज़्यादातर खाना खाने के पहले खाली पेट लिया जाता है। इसी तरह से अगला जो मेडिसिन होता है दोस्तों, वो होता है रेमिप्रिल। रेमिप्रिल टैबलेट जो होता है ये रेमिनाइज के नाम से फेमस होता है, जो कि ये भी एक प्रकार का इंडियन फार्माकोपिया का मेडिसिन होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी कुछ हार्ट की तरह बना हुआ है, इस तरह से यहाँ पर भी बना हुआ है, मतलब कहीं ना कहीं ये दिखा रहा है ब्लड प्रेशर से संबंधित ये दवा है। तो अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है तो उस केसेस में रेमिप्रिल टैबलेट का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे कि रेमिप्रिल टैबलेट का काम क्या होता है, अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई है, जिसको हाइपरटेंशन बोलते हैं, तो उस केसेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। हार्ट फेलियर के केसेस में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, स्ट्रोक के भी केसेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है रेमिप्रिल टैबलेट का। ये बातें भी आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरह से अगला जो मेडिसिन है वह फ्यूरोसमाइड टैबलेट, जो कि ये लेसिक्स के नाम से फेमस होता है। ये जो मेडिसिन है दोस्तों, ये तो टैबलेट है, इसका इंजेक्शन भी आता है। अगर किसी का ज़्यादा ब्लड प्रेशर हाई हो गया है तो उस केसेस में इंजेक्शन का भी इस्तेमाल किया जाता है। क्यों, इसका क्या काम होता है? ये एक ऐसा मेडिसिन होता है जो कि यूरिन के अमाउंट को बढ़ा देता है और यूरिन को पूरा का पूरा बाहर निकाल देता है, जिससे यूरिन में आप सभी लोगों को पता है साल्ट पाया जाता है, तो सारा साल्ट यूरिन के रास्ते जब बाहर निकल जाएगा तो ऑटोमेटिक हमारा जो ब्लड प्रेशर हो जाता है वो क्या हो जाता है, नॉर्मल हो जाता है। और इसीलिए अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई है तो उनको फ्यूरोसमाइड टैबलेट, या फिर अगर ज़्यादा कंडीशन खराब है तो फ्यूरोसमाइड टैबलेट नहीं, फ्यूरोसमाइड का इंजेक्शन, लेसिक्स का इंजेक्शन इस्तेमाल किया जाता है, जो कि ये सनोफी कंपनी के द्वारा बनाया गया है। इनका काम क्या होता है, यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, लिख भी दिया हूँ कि ये जो लेसिक्स मेडिसिन होता है ये क्या करता है, यूरिन के अमाउंट को इंक्रीज कर देता है फ्यूरोसमाइड टैबलेट, जिससे हमारा ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है। I hope आप लोगों को ये बात एकदम अच्छे से समझ में आया होगा और आप लोगों को ब्लड प्रेशर के बारे में, ब्लड प्रेशर हाई होने के बारे में बहुत सारी दवाइयों के बारे में बताएं। पहले तो आपको बताएं ये ब्लड प्रेशर होता क्या है, ब्लड प्रेशर हाई होने का कारण क्या होता है, ब्लड प्रेशर हाई होने पर कौन-कौन से लक्षण देखे जाते हैं और ब्लड प्रेशर हाई होने पर कौन-कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये सारी बात आपको बता दी है। अगर आपको ये बात पूरी तरह से समझ में आया हो तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, क्योंकि आप लोग फीडबैक देते हैं तभी हमें अच्छा लगता है और इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो आप सभी लोग कमेंट करके जरूर बताया कीजिए। और जो लोग हमसे पर्सनल इंस्टाग्राम में जुड़ना चाहते हैं वो लोग सर्च कर सकते हैं सपोर्टिंग आप Pharmacy, जो चैनल का नाम है वो सर्च करके आप हमसे वहां पर जुड़ सकते हैं। आप लोगों के लिए मैंने एक टेलीग्राम का भी ग्रुप बनाया हुआ है जिसमें छह हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। उसमें भी जुड़ने के लिए चैनल का नाम सपोर्टिंग आप Pharmacy सर्च करोगे तुरंत आपको मिल जाएगा, आप वहां पर भी हमसे जुड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, thanks for watching video, like comment share and subscribe this channel.